दोस्तों, Education का hindi मतलब होता है शिक्षा या शिक्षण। दोस्तों, Education का मतलब होता है जैसे कि आप कौन से क्लास में पढ़ रहे हैं। यदि दोस्तों आप टेंथ या ट्वेल्थ में या उससे भी आगे पढ़ते हैं तो ही आपका Education होता है, यानी दोस्तों एक प्रकार से आपका क्वालिफिकेशन है। तो दोस्तों ये दोस्तों ये भी सेंटेंस देखा जाता है कि आपकी किस किस कॉलेज या किस स्कूल में पढ़ते हैं, वहाँ का Education कैसा है, वहाँ का माहौल कैसा है। तो दोस्तों इस प्रकार इसका यूज किया जाता है। दोस्तों ऐसे में दो सेंटेंस और देखते हैं जो बार बार डेली यूज में आता है। दोस्तों फर्स्ट सेंटेंस इस प्रकार है, Education is the transmission of civilization. दोस्तों जिसका hindi मतलब होता है शिक्षा सभ्यता का संचार है। दोस्तों सेकेंड एग्जाम्पल इस प्रकार है, In education we are striving not to teach youth to make a living but to make a life. दोस्तों जिसका hindi मतलब होता है शिक्षा के क्षेत्र में हम युवाओं को जीवन यापन करने के लिए नहीं बल्कि जीवन बनाने के लिए सिखाने का प्रयास कर रहे हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो को तो यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन आपको Education से एक सेंटेंस बनाकर आप हमें कमेंट जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।